हेलो स्टूडेंट्स, हम बात करते हैं क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर नंबर 6 की। क्लास ट्वेल्थ में चैप्टर नंबर 6 है जिसका नाम है test and measurement in sports. तो हम इसके अंदर कुछ टेस्ट के बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट टेस्ट है हमारा motor fitness test. Motor fitness test में जो एथलीट्स होते हैं उनकी परफॉर्मेंस की एबिलिटी के लिए हम ये टेस्ट कराते हैं। ये स्कूल स्टूडेंट्स की मोटर फिटनेस की नॉलेज के लिए भी होता है। इसमें हमारे कुछ स्टेप्स हैं, 7 स्टेप्स हैं जिन्हें हम वन बाय वन पढ़ने वाले हैं। फर्स्ट टेस्ट है pushups for boys and girls. आपने देखा होगा कि आप जानते होंगे पुशअप्स के बारे में भी। ई आई से हम प्रेसअप टेस्ट भी बोलते हैं। इसमें कुछ तरह के जो टेक्निक्स होती हैं या कुछ तरह के मैं कहूँ कि डिफरेंट डिफरेंट प्लेसमेंट होती है हैंड्स की, कितना पास है कितना दूर है हमारा जो हाथ है वो एक दूसरे से, उसके ऊपर वो आपकी किस वो डिपेंड करता है कि आपको किस अपने पार्ट की एक्सरसाइज करनी है, लाइक चेस्ट की करनी है, बैक की करनी है, शोल्डर की करनी है। क्या क्या इक्विपमेंट्स यूज़ होते हैं इसमें। एक मैट चाहिए होता है, स्टॉप वॉच चाहिए होती है, एक वॉल चाहिए होती है और एक चेयर चाहिए होती है अगर आप यूजुअली करते हैं तो। प्रोसीजर क्या है? प्रोसीजर में अपने हैंड्स को अपने टोके से टच कराएं, फिर अपनी जो बो लेग्स हैं और आपकी जो बॉडी है उसे एक स्ट्रेट लाइन में लेके जाएं, फिर अपने बॉडी को स्लाइड कर दें, देन अपने शोल्डर को वाइड करके अपने हैंड्स को रखें, फिर अपनी नीज़ को स्ट्रेट करें। इसके बाद अपनी जो एल्बो है उसको 90 डिग्री का एंगल बनाएं। 90 डिग्री के एंगल के बाद अपने आप को फिर अपवर्ड पुश करें, तो देन क्या है आपकी वन पुशअप हो जाती है। स्कोरिंग कैसे होती है इसकी, ये रिकॉर्ड होती है नंबर ऑफ जितनी भी हम करेक्ट पुशअप्स करते हैं। एडवांटेज क्या है इसके, जल्दी हो जाता है और कम एक्सपेंसिव इक्विपमेंट्स की नीड होती है। इसके बाद बात करते हैं partial up test. Partial up test में क्या होता है कि जो आपकी ये एब्डोमिनल स्ट्रेंथ के लिए होता है ये, कि कितने आपके एब्डोमिनल स्ट्रेंथ है या एब्डोमिनल फिटनेस कितनी है।
प्रोसीजर क्या होता है, सीधे आप अपने लेट जाएँ बैक के थ्रू और जो अपनी फीट है वो अपने बट स्टॉक से ट्वेल्व इंचज़ की दूरी पर रखें। जो फीट है वह किसी भी आपके ऑब्जेक्ट पर नहीं होनी चाहिए, रखे नहीं होने चाहिए। अपने हाथ को अपनी थाइज की, के साइड में रखें और क्या है कि नेचुरल, फिर then natural position में आ जाएँ। इसमें आपको, इसमें टेस्ट परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ तो इसमें क्या होता है कि आपको 1.5 सेकंड में एक साइड जाना होता है और वन पॉइंट साइड फाइव सेकंड में दूसरी साइड जाना होता है। तो ये जो आपका है, ये इसी टाइम ड्यूरेशन के अकॉर्डिंग होता है। आप इसे कंटिन्यू करते हैं, इसमें कोई भी आपका पॉज नहीं होता है जितना भी आप कंटिन्यू करते हैं। स्कोरिंग कैसे होती है इसकी, कि कितना आपने नंबर ऑफ कर्ल अप किए हैं टाइम लिमिट के अंदर। थर्ड टेस्ट है इसका four into hundred, four into ten metre shuttle run. इसमें क्या होता है आपके जो आपकी कार्डियोवास्कुलर एबिलिटी चेक करने के लिए, आपकी स्पीड चेक करने के लिए होता है। इसमें टू लाइंस होती हैं थर्टी फीट के गैप में, उनके ऊपर एक बॉक्स, उनके साथ पीछे एक बॉक्स रखा होता है। जब आप जिस भी लाइन से अपनी जो रेस स्टार्ट करते हैं उसमें जो वो बॉक्स है उसे उठाकर उस लाइन के उधर फर्स्ट वाली लाइन के पास रखना होता है, और जो जो आपके सेकंड बॉक्स है उसे उस वाली लाइन के रखना होता है। इसमें फिर जितनी भी आपका जो बेस्ट टाइम आता है ट्रायल का, टू ट्रायल्स दिए जाते हैं, उसमें जो आपका बेस्ट टाइम आता है वो रिकॉर्ड किया जाता है। नेक्स्ट है आपका स्टैंडिंग लॉन्ग जंप या ब्रॉड जंप भी बोलते हैं हम इसे। ये आपकी जो एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ होती है लेग्स की, उसे चेक करने के लिए किया जाता है। इसमें क्या होता है, एक मार्क कर दिया जाता है, take off line mark ground पर कर दिया जाता है। उसके बाद जो परफॉर्मर होता है वो अपने हैंड्स को स्विंग कर कर, आर्म्स को स्विंग करके जो एक जंप लेता है, उसके में थ्री ट्रायल्स दिए जाते हैं। जो आपका बेस्ट डिस्टेंस होती है उसे मेजर किया जाता है। डिस्टेंस जो मेन होती है, जो भी आपका body part take off line की साइड होगा, वहाँ से आपकी जो डिस्टेंस है वो मेज़र की जाती है। नेक्स्ट है आपका फिफ्टी मीटर स्टैंडिंग स्टार्ट। इसमें ये आपकी एक्सप्लोजिव स्ट्रेंथ एबिलिटी को देखने के लिए किया जाता है। इसमें आपको मैक्सिमम स्पीड से फिफ्टी मीटर तक रनिंग करनी होती है। इसमें एक साथ दो पार्टिसिपेट पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जो टाइम को nearest tenth second, tenth of the second measure किया जाता है। नेक्स्ट है आपका six hundred metre walk. Six hundred metre walk में जो आपकी कार्डियोवास्कुलर एंड्योरेंस है उसके लिए होता है। इसमें क्या है, आपको six six hundred metre run या वॉक करना होता है शॉर्टेस्ट टाइम में। नेक्स्ट टेस्ट है आपका सिट एंड रिच टेस्ट। इसमें क्या होता है कि आप, ये बहुत सिंपल है। इसमें पूरा वार्म अप करने के बाद आप बैठ जाते हैं और अपनी जो लेग्स है उसे एक्सटेंड कर देते हैं फ्रंट की साइड। जो आपके फीट की जो डिस्टेंस है वो आपके शोल्डर की विड्थ के अकॉर्डिंग होती है। जब इस पोजीशन में से आप अपने फीट को टच करते हैं तो इसमें क्या है, आपकी जो सामने जो एक कोई भी चीज़ टच करनी होती है उसे आप क्या है टच करके आके बैठते हैं। तो इस जो आप इस कितने शॉर्ट टाइम में कवर करते हैं वो नोट डाउन किया जाता है। नेक्स्ट टेस्ट की बात करते हैं, ये है जनरल मोटर फिटनेस टेस्ट। इसमें तीन स्टेप्स होते हैं। फर्स्ट होता है आपका स्टैंडिंग ब्रॉड जंप, जिसके बारे में मैंने अभी आपको बताया, पूरा वही प्रोसीजर है स्टैंडिंग ब्रॉड जंप का। उसके बाद बात करते हैं जिगजैग। इसमें क्या होता है, ये शटल रन की तरह ही होता है, लेकिन इसमें बीच में कोन्स रख दिए जाते हैं जो ट्रायंगल की शेप में रख दिए जाते हैं। उसमें आपको क्या है कि उस कोन्स को वन बाय वन टच करना होता है। नेक्स्ट है इसमें मेडिसिन बॉल पुट। इसमें मेडिसिन की बॉल होती है एक, वो बॉयज़ के लिए थ्री के जी और गर्ल्स के लिए वन के जी होती है। अब मैं आपको इसमें इक्विपमेंट क्या चाहिए होती है, एक मेडिसिन बॉल चाहिए होती है और एक मेजरिंग टेप चाहिए होता है। इसका प्रोसीजर क्या है कि आप जो लाइन होती है उसे सिक्सटीन फीट दूर खड़े होते हैं। बॉयज़ को थ्री के जी की और गर्ल्स के लिए वन के जी की एक बॉल होती है, आपको वो पुट करनी होती है। जितनी दूर आप एज पॉसिबल उसे पुट, पुश कर सकते हैं, थ्रो कर सकते हैं, वो करनी होती है। जो ये बॉल है वो आपकी क्या है कि आपके पाम पर रखी होती है, देन आप उसके नेक के टच से टच होती है, आप इसे क्या पुश करते हैं अपनी रिस्ट का यूज़ करते हुए। इसमें ती, तीन ट्रायल्स ही दिए जाते हैं, जो भी आपका बेस्ट होता है उसे नोट डाउन कर लिया जाता है। जो हमारा इसमें नेक्स्ट टेस्ट है वो है Harvard step test. Harvard step step test में क्या होता है, आप क्या करते हैं, ये यूजुअली आपकी कार्डियोवास्कुलर फिटनेस को या एरोबिक फिटनेस को चेक करने के लिए होता है। इसमें क्या एक ट्वेंटी इंचेस का एक बॉक्स होता है और वुमेंस के लिए मैं बात करूँ तो सिक्सटीन इंचेस का होता है, उसको एक स्टॉप वॉच होती है और एक कंडेंस टेप होती है जिसे आपकी हार्ट बीट को मेजर किया जाता है। होता कैसे है, जो भी आपका परफॉर्मर है वो बेंच के सामने खड़ा हो जाता है, देन गो के पैर क्या है कि वो अपना एक लेग क्या है उसके बॉक्स के ऊपर रखता है, फिर सेकंड रखता है, फर्स्ट वाले को नीचे कर देता है। तो इस तरह से आपको एक मिनट में थर्टी स्टेप्स करने होते हैं। टोटल आपको फाइव मिनट दी जाती है, इसमें आपको वन फिफ्टी स्टेप्स करने होते हैं। आपकी जो हार्ट बीट है उसे काउंट किया जाता है, जिसे आपको one to one point five minute तक मेजर किया जाता है। जब आपका लास्ट टेस्ट हो जाता है उसके बाद फिर आपकी जो थर्टी सेकंड में जो आपकी हार्ट बीट होती है उसे पूरा नोट कर लिया जाता है। फिर जो उसका टाइम है वो जो तीन मिनट बाद टेस्ट ख़त्म होने के थर्टी सेकंड तक तब किया जाता है। इसके एडवांटेज क्या है कि इक्विपमेंट्स की कम रिक्वायरमेंट होती है, कॉस्ट कम आती है और सिंपल तरह से कंडक्ट हो सकता है। डिसएडवांटेजेस क्या है इसके कि इसमें क्या है कि बायोमैकेनिकल कैरेक्टरिस्टिक्स सबकी अलग अलग होती हैं, हाइट सबकी अलग अलग होती है, तो लेकिन जो बॉक्स का साइज़ है वो सेम होता है, टॉल के लिए भी शॉर्ट के लिए भी। तो ये क्या है इसका डिसएडवांटेज है। नेक्स्ट टेस्ट की बात करते हैं जिसका नाम है रोबोट वॉकिंग टेस्ट, जिसमें वन माइल की जो रेस होती है।
ये हमारी जो कितनी मैक्सिमम वॉल्यूम वॉल्यूम हो सकती है ऑक्सीजन की उस, उसको मेज़र करने के लिए या उसको डेवलपमेंट करने के लिए होता है। इसके लिए आप को 400 मीटर का रनिंग ट्रैक चाहिए होता है, स्टॉप वॉच चाहिए होती है। होता कैसे है, एक परफॉर्मर एक किसी भी जो ऐसा डे चूज़ किया जाता है जिसमें हवा नहीं होती है, बिल्कुल विंडलेस होता है और एक वेट मशीन होती है। तो सबसे पहले वेट वेट ले लिया जाता है मिनिमम क्लोथ के साथ। फिर क्या कि एक जो स्टार्टिंग पॉइंट पर 400 मीटर के ट्रैक पर एथलीट्स को छोड़ छोड़ दिया जाता है और रन करने के लिए कहा जाता है। जब वो पूरा अपना टेस्ट, पूरी वॉक या रनिंग जो भी है वो कर लेते हैं तो आपका हार्ट बीट चेक की जाती है। जितनी भी आपकी जो पर मिनट हार्ट बीट होती है उसके अकॉर्डिंग क्या है कि आपका पूरा वॉल्यूम जितनी भी आ सकती है आपकी बॉडी के अंदर उसे कैलकुलेट किया जाता है। एक आपका नेक्स्ट है होता है, एक इंडेक्स होता है जिसे बोलते हैं कंपोजिशन और फिटनेस इंडेक्स। इसमें क्या है आपकी जो हार्ट बीट को चेक करने का तरीका होता है, आप हार्ट बीट कैसे चेक करते हैं। इसमें कुछ इक्वेशंस होती हैं जिसमें आपकी जो फाइव मिनट्स की में कुछ हार्ट बीट चेक की जाती हैं कंप्लीट करने के बाद। एक होती है one to one point five minute तक आपकी नाइनटीन होनी चाहिए। फिर जब two to two point five minute पर हम चेक करें तो एट्टी होनी चाहिए। अगर two three to three point five अगर हम चेक करते हैं तो क्या सेवेंटी होनी चाहिए हार्ट बीट। तो इसी तरह से हम स्कोर करते हैं hundred into three hundred upon two forty into two equals to sixty two point five. ये क्या होता है कि आपकी जो हार्ट बीट होती हैं तीस सेकंड के अंदर वो ही आपकी पूरी क्या है निकल के सामने आ जाती है। Thank you.